जिस प्रकार भी हो, हमें संघ को दृढ़ प्रतिष्ठित और उन्नत बनाना होगा और इसमें हमें सफलता मिलेगी, अवश्य मिलेगी। नहीं कहने से नहीं बनेगा और किसी बात की आवश्यकता नहीं। आवश्यकता है केवल प्रेम, अकपटता और धैर्य की। जीवन का अर्थ है वृद्धि, अर्थात विस्तार, और विस्तार ही प्रेम है। इसलिए प्रेम ही जीवन है। वही जीवन का एकमात्र गति नियामक है और स्वार्थपरता ही मृत्यु है। इहलोक और परलोक में यही बात सत्य है। यदि कोई कहे कि देह के विनाश के बाद और कुछ नहीं रहता तो भी उसे यह मानना पड़ेगा कि स्वार्थपरता ही यथार्थ मृत्यु है। परोपकार ही जीवन है, परोपकार न करना ही मृत्यु है। जितने नर पशु तुम देखते हो, उनमें नब्बे प्रतिशत मृत हैं, प्रेत हैं, क्योंकि अय बच्चों, जिसमें प्रेम नहीं, वह मृत नहीं तो और क्या है? ऐ युवकों, सबके लिए तुम्हारे हृदय में दर्द हो। गरीब मूर्ख और पददलितों के लिए दुख को हृदय से अनुभव करो। संवेदना से तुम्हारे हृदय की क्रिया रुक जाए, मस्तिष्क चकराने लगे, तुम्हारे ऐसा प्रतीत हो कि हम पागल तो नहीं हो गए। जब जाकर ईश्वर के चरणों में अपने हृदय की व्यथा प्रकट करो, तभी उनके पास से शक्ति, सहायता, अदम्य उत्साह आएगा। गत दस वर्षों से मैं मेरा मूल मंत्र घोषित करते आया हूं कि प्रयत्न करते रहो, और अब भी मैं कहता हूं कि अविराम प्रयत्न करते चलो। जब चारों ओर अंधकार ही अंधकार था, तब भी मैं कहा करता था प्रयत्न करते रहो, और आज जब थोड़ा उजाला दिख रहा है, तब भी मैं कहता हूं कि प्रयत्न करते जाओ। वत्स, डरो मत। ऊपर उस अनंत नक्षत्र खचित आकाश की ओर इस तरह भयभीत होकर मत ताको, मानो वह तुम्हें उछल डालेगा। धीरज धरो, देखोगे कुछ ही समय बाद वह सब का सब तुम्हारे पैरों तले आ जाएगा। धीरज धरो, न धन से काम होगा, न नाम से, न यश काम आता है, न विद्या। प्रेम से ही सब कुछ होता है। चरित्र ही कठिनाइयों की संगीन दीवारें तोड़कर अपना रास्ता बना लेता है। अभी हमारे सामने यह समस्या है, बिना स्वाधीनता के किसी प्रकार की उन्नति संभव नहीं। हमारे पूर्वजों ने धर्म चिंता के क्षेत्र में स्वाधीनता दी थी और उसी के फलस्वरूप हमारा यह अपूर्व धर्म खड़ा है। पर उन्होंने समाज के पैर बड़ी बड़ी जंजीरों से जकड़ दिए, जिसके परिणाम स्वरूप हमारा समाज दो शब्दों में भयंकर और पैशाचिक हो गया है। पाश्चात्य देश में समाज को सदैव स्वाधीनता मिलती रही है। उनके समाज को देखो और फिर दूसरे ओर उनका धर्म कैसा है वह भी देखो।
उन्नति की पहली शर्त है स्वाधीनता। मनुष्य को जिस प्रकार विचार और वाणी में स्वाधीनता मिलनी चाहिए, वैसी ही उसे खान पान रहन सहन विवाह आदि हर एक बात में स्वाधीनता मिलनी चाहिए, जब तक कि उसके द्वारा दूसरे को कोई हानि नहीं पहुँचती। हम मूर्खों की तरह भौतिक सभ्यता की निंदा किया करते हैं, और क्यों ना करें? अंगूर खट्टे जो हैं। भारत की आध्यात्मिक सभ्यता की श्रेष्ठता को स्वीकार करने पर भी यह मानना ही पड़ेगा कि सारे भारतवर्ष में एक लाख से अधिक यथार्थ धार्मिक नर नारी नहीं है। अब प्रश्न यह है कि क्या इन मुट्ठी भर लोगों की धार्मिक उन्नति के लिए भारत के तीस करोड़ अधिवासियों को बर्बरों का सा जीवन व्यतीत करना और भूखों मरना पड़ेगा? क्यों एक भी आदमी भूखों मरे? मुसलमानों के लिए हिंदुओं को जितना कैसा संभव है? हिंदुओं का भौतिक सभ्यता का निरादर करना ही इसका कारण था। मुसलमानों ने ही इन्हें दर्जी द्वारा सिले हुए कपड़े पहनना तक सिखलाया। क्या ही अच्छा होता यदि हिंदू मुसलमानों के साफ़ ढंग से खाने का उपाय भी सीख लेते, ताकि रास्ते की धूल भोजन के साथ न मिलने पाती। भौतिक सभ्यता नहीं नहीं, भोग विलास की भी ज़रूरत होती है, क्योंकि उससे गरीबों को काम मिलता है। अन्न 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 चाहिए। मुझे तो इस पर विश्वास नहीं होता कि जो भगवान मुझे यहाँ पर अन्न नहीं दे सकता, वह स्वर्ग में मुझे अनंत सुख देगा। राम कहो, भारत को उठाना होगा, गरीबों को दो रोटी देनी होगी, शिक्षा का विस्तार करना होगा और पुरोहित की बुराइयों को ऐसा धक्का देना होगा कि वह चक्कर खाते हुए एकदम अटलांटिक महासागर में जा गिरे। ब्राह्मण हो या संन्यासी, किसी की बुराई को क्षमा न मिलनी चाहिए। ऐसा करना होगा जिससे पुरोहितों की बुराइयों और सामाजिक अत्याचारों का कहीं नाम निशान तक न रहे। सबके लिए अन्य अधिक सुलभ हो जाए और सबको अधिकाधिक सुविधा मिलते रहे। स्वाधीनता पाने का अधिकार उसे नहीं जो स्वयं औरों को स्वाधीनता देने को तैयार न हो। मान लो अंग्रेज़ ने सब अधिकार तुम्हारे हाथों में सौंप दिया तो क्या होगा? तब तो तुम प्रजा को दबाओगे और उन्हें कुछ भी अधिकार न दोगे। गुलाम तो शक्ति चाहता है दूसरों के, दूसरों को गुलाम बनाने के लिए। इसलिए अब केवल अपने धर्म पर ज़ोर देकर तथा समाज को स्वतंत्रता देकर इस कार्य को धीरे धीरे सिद्ध करना होगा। पुराने धर्म से पुरोहित छल को उखाड़ फेंको और इससे तुम्हें संसार में सर्वोत्तम धर्म प्राप्त हो जाएगा। समझ गए ना मेरी बात? भारतीय धर्म के आधार पर क्या तुम यूरोप जैसा समाज बना सकते हो? मुझे विश्वास है कि यह संभव है और होना भी चाहिए।
इसके लिए सबसे अच्छा उपाय है मध्य भारत में एक उपनिवेश की स्थापना करना, जहाँ वे ही लोग रहेंगे जो तुम्हारे विचारों को मानेंगे। फिर ये मुट्ठी भर लोग सारे संसार में उन विचार का विस्तार करेंगे। इस कार्य के लिए धन की आवश्यकता है सही, पर यह धन आ ही जाएगा। इस बीच एक केंद्र समिति बनाओ और भारत भर में उसकी शाखाएँ खोलते जाओ। अभी केवल धर्म भित्ति पर ही इसी समिति की स्थापना करो और किसी उथल पुथल मचा देने वाली सामाजिक सुधार का प्रचार मत करो। हाँ, मूर्खता, प्रसूत कुसंस्कारों का सहारा न लेना और न देना। मुक्ति में सबका समान अधिकार है, सभी समान है। ये जो तत्व पूर्व काल में आचार्य शंकर, रामानुज और चैतन्य आदि द्वारा प्रचारित हुए थे, उन्हीं के आधार पर समाज को पुनः गठित करने का प्रयत्न करो। उत्साह से हृदय भर लो और सब जगह फैल जाओ। काम करो, काम करो। नेतृत्व करते समय सबके दास हो जाओ, निस्वार्थ हो जाओ और कभी एक मित्र को पीठ पीछे दूसरे मित्र की निंदा करते मत सुनो। सब संगठनों सब संगठनों का सत्यानाश इसी से तो होता है। अनंत धैर्य रखो, तभी सफलता तुम्हारे हाथ आएगी। काम करो, काम करो। दूसरों के हित के लिए काम करना ही जीवन का लक्षण है। मैं चाहता हूँ कि हम में से किसी प्रकार की कपटता, कोई दुरंगी चाल, कोई दुष्टता न रहे। मैं सदैव प्रभु पर निर्भर रहा हूँ, सत्य पर निर्भर रहा हूँ, जो दिन के प्रकाश की भांति उज्जवल है। मरते समय मेरी विवेक बुद्धि पर यह धब्बा न लगे कि मेरा, मैंने नाम या यश पाने के लिए यहाँ तक कि परोपकार करने के लिए दुरंगी चालों से काम लिया था। दुराचार की गंध या बदनीयती का नाम तक न रहने पाए। किसी प्रकार का टाल मटोल या छिपे तौर बदमाशी या गुप्त शठता हमें न रहे। पर्दे की आड़ में कुछ न किया जाए। गुरु का विशेष कृपा पात्र होने का कोई भी दावा न करे। यहाँ तक कि हम में कोई गुरु भी न रहे। मेरे साहसी बच्चों, आगे बढ़ो। चाहे धन आए या न आए, आदमी मिले या न मिले, क्या तुम्हारे पास प्रेम है? क्या तुम्हारे ईश्वर पर भरोसा है? बस आगे बढ़ो, तुम्हें कुछ न रोक सकेगा। सतर्क रहो, जो कुछ असत्य है उसे पास तक न फटकने दो। सत्य पर डटे रहो, बस तभी हम सफल होंगे। इसमें चाहे थोड़ा अधिक समय लगे, पर तो भी निसंदेह हम अपने इस कार्य में सफल होंगे, अवश्य होंगे। इस तरह काम करते जाओ, मानो मैं कभी था, था ही नहीं। इस तरह काम करो, मानो तुम में से हर एक के ऊपर सारा काम निर्भर है।
भविष्य की पचास सदियाँ तुम्हारी ओर ताक रही हैं। भारत का भविष्य तुम पर ही निर्भर है। काम करते जाओ, पता नहीं कि मैं कब देश लौटूँगा। यहाँ काम करने का बड़ा अच्छा क्षेत्र है। भारत में लोग अधिक से अधिक मेरी प्रशंसा भर कर सकते हैं, पर वे किसी काम के लिए एक पैसा भी न देंगे। और दें भी तो कहाँ से? वे स्वयं भिखारी हैं ना? फिर गत 2000 या उससे भी अधिक वर्षों से वे परोपकार करने की वृत्ति ही खो बैठे हैं। देश, जनसाधारण इत्यादि की भाव वे अभी अभी सीख रहे हैं, इसलिए मुझे उनकी कोई शिकायत नहीं करनी है। तुम लोगों को सदैव मेरा आशीर्वाद।